Please subscribe to Steno Shorthand for more Hindi dictations. Ready? Start. काले धन और भ्रष्टाचार की जड़ समझे जाने वाले राजनीतिक दलों के चंदे में नकदी की सीमा बीस हजार से घटाकर दो हजार करने व इलेक्शन बॉन्ड जारी करने में वित्त मंत्री अरुण जेटली की घोषणा से क्या यह उम्मीद की जाए कि इससे काले धन का प्रवाह थम पाएगा या फिर अब तक की पारदर्शिता भी खत्म हो जाएगी। सब जानते हैं कि हमारे देश में काले धन और भ्रष्टाचार की जड़ है राजनीतिक भ्रष्टाचार। उसका मूल है चुनावी खर्चा और राजनीतिक फंडिंग। यह भी कि पार्टियों का अधिकांश फंड या तो नेताजी की जेब में होता है या पार्टियों की तिजोरी में। आटे में नमक के बराबर हिस्सा बैंक अकाउंट में होता है। चुटकी भर फंड इनकम टैक्स और चुनाव आयोग के सामने घोषित होता है। देश के वित्त मंत्री जब बजट भाषण पढ़ रहे थे तो संसद में मेजों की थपथपाहट सुनकर मेरा माथा ठनका। दिलेर मेहंदी का गीत याद आया, मामला गड़बड़ है। जिन राजनेताओं के काले धन को रोकने के लिए प्रस्ताव लाया जाए वे ही सब मिलकर इसका स्वागत करें तो आप क्या कहेंगे? अरुण जेटली ने कहा कि वे राजनीतिक फंड में पारदर्शिता लाने के लिए एक बड़ा प्रस्ताव ला रहे हैं। राजनीतिक दल अब दो हजार रुपये से अधिक कैश नहीं ले सकेंगे और राजनीति में सफ़ेद धन लाने के लिए इलेक्शन बॉन्ड लगाए जाएंगे। सांसदों ने मेज थपथपाई और टीवी चैनलों ने जय घोष किया। अगले दिन अखबारों की सुर्खियों और संपादकीय में भी संतोष व्यक्त किया। वित्त मंत्री का काम बन गया, बजट खत्म, पैसा हजम। दरअसल वित्त मंत्री ने क्या घोषणा की, ये उस दिन किसी को समझ नहीं आया। इलेक्शन बॉन्ड वाला मामला तो बंद पिटारे जैसा था। धीरे धीरे बजट के दस्तावेज खुले और तब यह बात समझ में आई कि यह अरुण जेटली की एक और गुगली थी। इससे राजनीति में काला धन जरा भी नहीं रुकेगा, उल्टे राजनीतिक अकाउंटिंग में जो थोड़ी बहुत पारदर्शिता है वो भी खत्म हो जाएगी। वित्त मंत्री का पहला प्रस्ताव है कि राजनीतिक दलों को कैश में मिलने वाले चंदे का अधिकतम सीमा दो हज़ार कर दी जाए। पहली नज़र में अच्छी बात लगती है कि सैकड़ों करोड़ों रुपए का गुमनाम कैश चंदे का दावा करने वाली पार्टियों पर कुछ सख्ती हुई तो वे ध्यान से देखें तो पता लगेगा कुछ भी नहीं हुआ। आज का कानून कहता है कि पार्टी को बीस हज़ार रुपए से कम के किसी भी चंदे का हिसाब देने की कोई ज़रूरत नहीं है। इसका फ़ायदा उठा तमाम नेता और पार्टियाँ हवाला, प्रॉपर्टी और भ्रष्टाचार के ज़रिए काली कमाई को राजनैतिक चंदे के तौर पर दिखा ब्लैक को वाइट कर लेते हैं। इसे रोकने के लिए दो तरह के नियमों की ज़रूरत थी। पहला, हिसाब न देने की छूट को पूरी तरह से ख़त्म किया जाए। जैसा बाकी संगठनों को करना पड़ता है, उसी तरह से पार्टियों को भी अपने हर चंदे का हिसाब देना और रखना पड़े, चाहे कैश में हो या चेक। दूसरा, कोई भी पार्टी कैश में अधिकतम कितना चंदा ले सकती है, उसकी सीमा बंधती है। यह नियम बन सकता था कि पार्टियाँ अपने कुल चंदे का सिर्फ दस प्रतिशत ही कैश में ले सकती है, लेकिन वित्त मंत्री ने हिसाब देने की छूट को भी बीस हज़ार से घटाकर दो हज़ार कर दिया। नतीजा ये होगा कि कुछ भी नहीं बदलेगा। कल तक जो नेताजी किसी अकाउंटेंट को बुलाकर कहते थे, भाई ये रहे सौ करोड़, इसे बीस बीस हज़ार के चंदे की तरह दिखाकर एंट्री कर दो, अब वो कहेंगे, भाई ये रहे सौ करोड़, इसे दो दो हज़ार के चंदे की एंट्री दिखा दो। जो कल तक सैकड़ों करोड़ के दो नंबर के पैसे को एक नंबर कर रहे थे, वो आज भी वही करेंगे, बस चार्टर अकाउंटेंट की मेहनत और फीस बढ़ जाएगी। यह बात सही है कि राजनीति में दो नंबर के पैसे को रोकने के साथ साथ एक नंबर के पैसे को भी बढ़ावा देना ज़रूरी है, लेकिन चुनावी बॉन्ड वाली घोषणा के बहाने वित्त मंत्री दूसरा ही खेल खेल गए। राजनीति में मुफ्त दान के बजाय गुप्त दान की व्यवस्था कर दी है। इस बॉन्ड से राजनीतिक चंदे में जो थोड़ी बहुत पारदर्शिता थी, वो भी खत्म हो जाएगी। सरकार की योजना ये है कि जो भी व्यक्ति किसी पार्टी को एक नंबर में पैसा देना चाहे, वो बैंक जाकर उतनी रकम का इलेक्ट्रोल बॉन्ड खरीद लेगा। बॉन्ड पर न खरीदने वाले का नाम होगा, न ही उस पार्टी का जिसे बॉन्ड दिया जाएगा, न दान देने वाले को बताना पड़ेगा कि उसने किस पार्टी को दान दिया, न ही पार्टियों को बताना पड़ेगा कि उसे किसी व्यक्ति और कंपनी से दान मिला है। सबसे खतरनाक बात यह है कि पार्टी को ये भी नहीं बताना पड़ेगा कि उसे कुल कितनी रकम के बॉन्ड मिले। पहले जिस बीस हज़ार तक के चंदे का हिसाब न देने की छूट थी, इलेक्शन बॉन्ड के लिए उस छूट की सीमा ही समाप्त कर दी गई। मान लीजिए कि अगर कोई सरकार किसी बड़ी कंपनी को किसी बड़ी डील में पाँच हज़ार करोड़ का फ़ायदा पहुंचाती है।
पचास पचास का सौदा हो जाता है। वो कंपनी या उसका मालिक दो पॉइंट पाँच हज़ार करोड़ का इलेक्शन बॉन्ड खरीद चुपचाप से सत्तारूढ़ पार्टी को पकड़ा देती है। आज की व्यवस्था में कंपनी को अपनी बैलेंस शीटें में इसका खुलासा नहीं करना पड़ता और उस पार्टी को इनकम टैक्स के हिस्से में इसकी घोषणा करनी पड़ती, लेकिन जेटली के इस सुधार से ये सारा लेन देन रिकॉर्ड से गायब हो जाएगा। कुछ यूँ ही समझ लीजिए कि राजनीतिक फंडिंग की टंकी लीक कर रही है। स्टॉप।